आज हमारे भारतीयों ने बहुत प्रगति की। मैं तो भागवत के कारण इस ग्रंथ को लेकर पूरी दुनिया में विचरण कर रहा हूं। दुनिया का कोई ऐसा देश, कोई ऐसा कोना नहीं है जहां हमारे भारतीय न पहुंचे हो। लेकिन सभी भारतीयों को यह बात सदैव ध्यान में रखनी चाहिए कि हमने पिछले 50, 100, 150 साल में बहुत प्रोग्रेस किया। नहीं तो विचार कीजिए, हमारे बाप दादा कितनी गरीबी में रहते थे। रहने के लिए घर नहीं, खाने के लिए भोजन, वस्त्र आदि कुछ नहीं होता था, कितनी गरीबी थी। लेकिन 50 साल में धन का ढेर खड़ा कर दिया। कितनी प्रोग्रेस, कितनी प्रगति हमने कर ली। और Bharat का आदमी दुनिया के कोने कोने में पहुंच गया। पूरे विश्व में Bharat छाया हुआ है। लेकिन यह बात सदैव याद रखनी चाहिए, हम कितना भी ऊपर उड़े, हमें इस धरती को, हमें हमारी मिट्टी को, हमें हमारे देश को कभी नहीं छोड़ना चाहिए, देश को कभी नहीं भूलना चाहिए। हम इसलिए प्रोग्रेस कर रहे हैं क्योंकि हमारा कनेक्शन नीचे है। पतंग इसलिए ऊपर जा सकती है क्योंकि उसका कनेक्शन है। जिस दिन कनेक्शन छूटा, स्वतंत्र हो गई, उस दिन पतंग गिरेगी। ये सब छोड़ो, ये विमान फ्लाइटें आकाश में उड़ती है ना, बड़ी बड़ी फ्लाइट, बड़े बड़े विमान जहाज आकाश में उड़ते हैं। ये आकाश में तब तक उड़ सकते हैं जब तक उसका कनेक्शन भूमि पृथ्वी के साथ है। वो जो कंट्रोल होता है ना, रेडियो कंट्रोलर जहां पर होता है, फ्लाइट का कंट्रोल कंट्रोल रूम के साथ जब तक है तब तक वो उड़ सकती है। जैसे ही उस विमान का कंट्रोल कंट्रोल रूम से कट गया, वो फ्लाइट का कोई ठिकाना नहीं। हमारे भूतकाल में कई ऐसे विमान 500, 700, 1000 लोगों को लेकर जा रहे थे और जैसे ही भूमि से कनेक्शन छूटा, वो विमान आकाश में ही खो गया और कहां जाकर गिरा आज तक पता नहीं चला। सार ये है कि हमने हमारे जीवन में जो भी प्रोग्रेस किया, प्रगति की, ये प्रोग्रेस प्रगति क्योंकि इस देश का हमारे ऊपर बहुत बड़ा ऋण है। इस देश की हम पर बड़ी कृपा है। अनेकों प्रकार के ऋण होते हैं, उन ऋणों में एक ऋण है देश का ऋण, जिस देश में हम रहते हैं।
15 अगस्त को हमारा देश आजाद हुआ और 26 जनवरी को गणतंत्र संविधान लागू हुआ। हम जिस देश में चैन की सांस रात को सोते हैं ना, हम इसलिए चैन की सांस आज रात को सो पाते हैं या सुबह जगकर अपना काम करते हैं या घंटों भर बैठकर कथा सुन सकते हैं, क्योंकि हमारे पूर्वजों ने इस देश को सुरक्षित करने के लिए बहुत मेहनत की है, बड़ी मेहनत की है। सीमा पर खड़े हुए जवान या इस देश की रक्षा करने वाले भगत सिंह, तो भक्तों इन महानुभावों ने हमारे देश के लिए जो कार्य किया और इन महानुभावों ने अपने जीवन को तबाह किया, फनाह किया, ताकि आज हम चैन से भजन कर सकते हैं, भक्ति कर सकते हैं, हम सो सकते हैं। हम उनके लिए क्या कर सकते हैं? कुछ नहीं कर सकते। जिन लोगों ने हमारे देश को सुरक्षित रखा उनके लिए हम कुछ नहीं कर सकते। एक चीज कर सकते हैं कि ऐसे पवित्र पर्व पर उनको याद कर सकते हैं।